तो हेलो यार, कैसे हो आप सब? देखो यार, मुझे पता है कि मैं बहुत दिनों के बाद वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ एंड इसका रीज़न आपको पता ही होगा कि मेरे अभी सीयूईटी के एग्जाम चल रहे थे एंड एग्जाम तो अभी खत्म हो गया है एंड अभी मैं करंटली 10-15 दिन तक ना फ्री हूँ, तो अभी आपको रेगुलर वीडियोस मिलेंगे। एंड अभी मैं आपसे एक चीज़ पूछना चाहता हूँ अपना ड्रेस कॉम्बिनेशन को लेकर। यहाँ पर आपने मेरी पुरानी वीडियोज़ में देखा होगा कि मैं कौन सा ड्रेस पहनता था एंड अभी मैं कौन सा ड्रेस पहनता हूँ, तो आप यहाँ पे कमेंट करके बताना कि मुझे कौन सा ड्रेस पहनना है एंड आपको कौन सा ड्रेस अच्छा लगता है, तो उसी हिसाब से मैं अपना यहाँ पे ड्रेस कॉम्बिनेशन चूज़ करूँगा। एंड अब हम बात करते हैं आज की वीडियो के बारे में। तो देखो यार, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आपको अच्छी तरह से सोलो में rank push करना है। एंड यार देखो, ये वीडियो ना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा काम की होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आपको हर एक सोलो रैंक मैच में फुल प्लस निकालना है। एंड यार देखो, फुल प्लस निकालने के लिए ना आपको कम से कम हर एक मैच में ना पाँच या छः किल करने ही करने होंगे। तो यार देखो, यहाँ पे बहुत लोग बोलते थे कि सोलो में जब आप rank push करते हो ना तो आपका बुया होता है, लेकिन आपको फुल प्लस नहीं मिलता है। तो अगर आप इस वीडियो को पूरे लास्ट तक देखते हो ना तो आपको ज़रूर से हर एक मैच में फुल प्लस मिलेगा, जिससे कि आप सोलो में rank push करके भी एक ग्रैंड मास्टर पहुंच सकते हो। तो यार बस बने रहना मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ओके, तो मैं सबसे पहले आपको ये बताता हूँ कि मैं यहाँ पे कौन सा कैरेक्टर कॉम्बिनेशन यूज़ कर रहा हूँ। तो एक्टिव कैरेक्टर में मैं हमेशा rank push करते टाइम यूज़ करता हूँ के कैरेक्टर को। एंड जो तीन पैसिव स्किल के स्लॉट्स हैं उसमें सबसे पहले मैं यूज़ कर रहा हूँ मैक्सिम कैरेक्टर को, फिर मैंने रखा है हैटो कैरेक्टर का स्किल, एंड लास्ट स्लॉट में मैं यूज़ कर रहा हूँ डीवी कैरेक्टर का स्किल। देखिए यार, जब भी आप डीवी कैरेक्टर का यूज़ करते हो ना तो आपका मूवमेंट ना फाइट करते टाइम बढ़ जाता है एंड इसी के साथ ना आपका एक्यूरेसी भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अगर आप इस कैरेक्टर का यूज़ करते हो ना तो आपका हेडशॉट भी ना बहुत जल्दी लग जाता है। तो आप भी इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन का यूज़ कर सकते हो। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि आपको कहाँ पे लैंडिंग करनी है। तो देखिए, लैंडिंग आपको हमेशा उसी जगह पे करनी है जिस जगह को ना आप बहुत अच्छी तरह से जानते हो। जैसे कि देखो यार, मैं यहाँ पे लैंडिंग करने वाला हूँ न्यूरोइक डैम पे एंड सोलो में rank push करते टाइम ना मैं बहुत बार न्यूरोइक डैम पे उतरता हूँ एंड इस जगह की हर एक चीज़ के बारे में मुझे अच्छी तरह से पता है। एंड यार मैं आपको रिवर साइड एंड प्लांटेशन के एरिया की बहुत अच्छी चीज़ बताता हूँ कि यहाँ पे जब भी आप लैंडिंग करते हो ना तो आपको बहुत कम बंदे मिलेंगे। यहाँ पे देखो यार, जब भी मैं लैंड करता हूँ ना तो मेरे को मुश्किल से एक या दो बंदा मिलता है, उससे ज़्यादा एनिमीज मुझे कभी भी नहीं मिलते हैं। तो यार आप भी इस लोकेशन पे लैंड कर सकते हो, यहाँ पे ना आपको अच्छी खासी लूट भी मिल जाती है। और यार देखो, अगर आपके स्कैनर में कोई बंदा नहीं दिखता है ना तो आपको यहाँ पे पूरा बिंदास नहीं होना है, आपको पूरा चौकन्ना होकर लूट करते रहना है। जैसे कि अभी देखो यार, मेरे स्कैनर में कोई बंदा नहीं दिखा है, लेकिन फिर भी ना मैं यहाँ पे पूरा चौकन्ना होकर लूट कर रहा हूँ, क्योंकि यार देखो एनिमीज ना कभी भी आ सकते हैं यहाँ पे एंड आपको पता भी नहीं चलेगा। तो इसीलिए ना आपको पूरा सतर्क होकर लूट करना है। देखिए यार, जब भी आप अपने फेवरेट लोकेशंस पे उतरते हो ना तो आपको बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलता है। एक तो ये है कि आप वहाँ पे ना थोड़ा ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील करते हो एंड आप वहाँ पे ना काफ़ी जल्दी लूट कर लोगे। एंड दूसरी चीज़ ये है कि जब भी आपको वहाँ पे कोई बंदा मिलता है ना तो आप उसे काफ़ी ईजिली फाइट लेके उसे ख़त्म कर सकते हो। एंड अगर देखो यार, वहाँ पे आपको स्टार्टिंग में फाइट नहीं लेनी है ना तो आपको उस जगह की एक सर्वाइविंग प्लेस के बारे में पता होगा जहाँ पर आप स्टार्टिंग में थोड़ी देर के लिए सर्वाइव कर सकते हो। देखो यार, अगर आपको हर एक सोलो रैंक मैच में कम से कम पाँच या छः किल निकालना है ना तो आपको वहाँ पे बहुत सारे टोकन्स कलेक्ट करने होंगे। मैं आगे बता दूंगा कि आपको क्यों टोकन्स की जरूरत पड़ेगी। अभी यार मैंने न्यूरोइक डैम को पूरी अच्छी तरह से लूट लिया एंड यहाँ पे मुझे एक इनगेम मिशन मिला था तो इसको मैंने कंप्लीट कर दिया है।
एंड देखो यार, अगर आपको ऐसे मिशन मिलते हैं ना तो आपको ज़रूर से कंप्लीट करना है। इससे ना आपको बहुत सारे टोकन्स मिल जाते हैं एंड साथ ही आपको सुपर मेडिकेट और ग्लोअल और इनहेलर मिल जाता है, जो कि आपके बहुत ज़्यादा काम आता है। एंड इसके बाद देखो यार, मेरे पास ना 900 टोकन हो जाते हैं। तो सबसे पहले मैं वेंडिंग मशीन से एक ग्लोअल खरीद लेता हूँ एंड फिर इसके बाद ना मैं हिट लिस्ट खरीद लेता हूँ। तो देखो यार, मैंने आपको बोला था कि आपको बहुत सारे टोकन खरीदने होंगे। तो यार यहाँ पे ना मैं आपको हिट लिस्ट खरीदने के लिए ना बहुत सारे टोकन कलेक्ट करने को कह रहा था। एंड यार मैं जैसे ही हिट लिस्ट खरीदता हूँ ना तो मेरे आसपास एक बंदा होता है तो उसका लोकेशन मेरे को पता चल जाता है। तो उसको मारने के लिए ना मैं यहाँ से निकल पड़ता हूँ। एंड एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि जब भी आप हिट लिस्ट खरीदते हो ना तो सामने वाले एनिमी को भी आपका लोकेशन पता रहता है, तो आपको एकदम केयरफुली जाना है। तो इसीलिए देखो यार मैं यहाँ पे सबसे पहले एक ग्लोआ लगा देता हूँ एंड वो बंदा यहाँ पे छत के ऊपर है। तो यहाँ पे देखो यार मैंने सबसे पहले एक फ्लैश फ्रेश फेंका है एंड वो बंदा ना घर से नीचे उतर गया है। तो अभी देखो यार हम उसको ढूंढते हैं। अभी यार देखो पता नहीं यार ये बंदा कहाँ पे छुपा है। एंड इधर मैं जैसे ही आता हूँ ना मेरे को इस बंदे का फुटस्टेप का साउंड आता है एंड इधर से निकलता हूँ तो ये बंदा सामने भाग रहा होता है। तो फिर इसको मैं काफ़ी ईजिली एम पी फोर्टी से ख़त्म कर देता हूँ। एंड यहाँ पे ना मैंने काफ़ी ईजिली पहला किल कंप्लीट कर लिया है। तो यार आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपको कितना ज़्यादा फायदा होता है जब आप हिट लिस्ट खरीदते हो। यहाँ पे मैंने जैसे ही इस बंदे को ख़त्म किया है मेरे को यहाँ पे चार सौ टोकन और भी मिल गए। तो यहाँ पे मैं फिर से आ जाता हूँ वेंडिंग मशीन के पास एक और हिट लिस्ट खरीदने। एंड जैसे मैं हिट लिस्ट खरीदता हूँ ना यहाँ पे अगेन मेरे को न्यूयॉर्क टाइम पे एक बंदे का लोकेशन पता चल जाता है। तो फिर से मैं उसको मारने के लिए इधर से निकल पड़ता हूँ। एंड यहाँ पे देखो यार मैं यहाँ पे डायरेक्ट बीच से नहीं जाता हूँ, यहाँ पे मैं थोड़ा लेफ्ट आ जाता हूँ जिससे कि ना मेरे को इसका कवर मिल सके। एंड यार इसके बाद मैं यहाँ पे जैसे आता हूँ ना ये बंदा कवर से बाहर निकलता है एंड पीछे मुड़ के मैं इसे काफी इजिली एम पी फोर्टी से एक हेडशॉट के साथ खत्म कर देता हूँ। तो यहाँ पर आपने देखा यार मैंने कितना इजिली सेकंड किल भी कंप्लीट कर लिया है। एंड इसी के साथ देखो यार मैं आपको एक और चीज बता देता हूँ कि देखो यार जब भी आप हिट लिस्ट खरीदते हो ना तो जिस बंदे पे आता है ना ये मार्क, वो बंदा ना थोड़ा घबरा जाता है। तो इसका एडवांटेज लेके ना आप उसे काफी इजिली खत्म कर सकते हो। उस बंदे को लगता है ना कि सामने वाला बंदा मेरे को खत्म करने आ रहा है, तो वो बंदा ना थोड़ा अंडर कॉन्फिडेंट हो जाता है। तो यार इसीलिए देखो यार आपको हिट लिस्ट खरीदना ही खरीदना है। एंड यार देखो इस बंदे को मैं काफी अच्छी तरह से लूट लेता हूँ, काफी अच्छा लूट होता है यार इसके पास। एंड मेरे पास अभी देख रहे हो ट्वेंटी वन इनहेलर है यार। भाई मेरे को ना अब इस मैच को बुया निकालने से कोई भी नहीं रोक सकता है। देख रहे हो मेरे पास कितना तगड़ा लूट है। एंड अब देखो यार मैं यहाँ पे जोन को कवर करने का ट्राई कर रहा हूँ। एंड इसी के साथ ना सामने एक और वेंडिंग मशीन है, तो यहाँ पे अब मैं हिट लिस्ट नहीं खरीदूंगा। अभी आप सोच रहे हो कि भाई अब क्यों नहीं खरीदोगे, तो यार देखो जब आपका जोन बहुत ज़्यादा छोटा हो जाता है ना तो वहाँ पर अगर आप हिट लिस्ट खरीदते हो ना तो आपके थर्ड पार्टी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। क्योंकि यार देखो जब जोन छोटा होता है ना तो आपको बहुत ज़्यादा एनिमीज मिलेंगे। तो इसीलिए देखो यार मैंने यहाँ पे हिट लिस्ट नहीं खरीदा है, इसकी बजाय ना मैंने यहाँ पे काफ़ी सारे यूएवी लाइट्स खरीद लिए हैं जो कि ना मेरे को बहुत ज़्यादा काम आएगी। एंड यार यूएवी लाइट खरीदने के बाद ना मैं यहाँ पे जैसे आता हूँ ना इधर दो बंदे में फाइट हो रहा होता है, तो यहाँ पे मैं थर्ड पार्टी कर देता हूँ। एंड इधर मैं काफ़ी ईजिली एक बंदे का किल निकाल लेता हूँ। एंड इसी के साथ ना अभी मैं जोन के बाहर फंस चुका होता हूँ, तो अभी मैं उस बंदे से फाइट नहीं लेता हूँ। तो इस चीज़ का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि आपको छोटे वाले जोन के बाहर ना फाइट नहीं लेनी है। अगर आप जोन के बाहर फाइट लेते हो ना तो आप बुरी तरह से फंस जाओगे एंड हो सकता है ना कि आप वहाँ पे जोन के बाहर ही एलिमिनेट हो जाओ। तो यहाँ पे देखो यार मैंने उस बंदे से फाइट नहीं लिया है। एंड यहाँ पे मैं सबसे पहले जोन को कवर किया हूँ।
एंड इधर मैं एक कवर के पीछे आ गया हूँ। एंड यार यहाँ पे मैं जैसे ही कवर में आया हूँ ना, सामने वाले एनिमी पे मैंने थोड़ा बहुत डैमेज किया है एंड फिर उस बंदे ने ग्लोआल लगा लिया है। एंड यहाँ पे मैं और थोड़ी देर वेट कर लेता हूँ, अगर वो बंदा इधर से आएगा ना तो मैं इसे काफ़ी ईजिली ख़त्म कर देता हूँ। लेकिन वो बंदा देखो यार बहुत ज़्यादा चालू निकलता है, वो यहाँ पे ना अपनी गाड़ी लेके भाग जाता है, लेकिन कोई नहीं यार, हमारे यहाँ पे तीन किल कंप्लीट हो चुका है एंड अभी आठ बंदे अलाइव हैं। एंड अभी देखो यार हमारा जोन बहुत ज़्यादा छोटा हो चुका है। एंड यहाँ पे देखो यार मैं जोन को कवर करने के लिए ना यूवी लाइट का यूज़ कर रहा हूँ, जिससे कि देखो यार यहाँ पे अगर कोई बंदा होगा ना तो मेरे को उस बंदे का लोकेशन पता चल जाए। एंड यार देखो मैं इसी यूवी लाइट के साथ रोटेशन लेते लेते यहाँ पे जोन के अंदर आ चुका हूँ। एंड मेरे को कोई बंदा यहाँ पे तो नहीं मिला है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे जोन के एड्स पे चेक कर लेता हूँ कि कोई बंदा है तो नहीं, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि आप जोन के अंदर सर्वाइव कर रहे हो एंड जोन के बाहर से कोई बंदा आता है ना आपको टपका के चला जाता है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होता है ना तो बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। तो यहाँ पे देखो यार कोई बंदा नहीं था एंड इसी के साथ हमारा अगला जोन बन चुका है। एंड यहाँ पे ना मेरे को काफ़ी अच्छा परमानेंट कवर मिल जाता है अगले जोन में। सामने वाला जो हवेली देख रहे हो ना, ये जोन के अंदर है, तो यहाँ पे मैं काफ़ी ईजिली सर्वाइव कर सकता हूँ। एंड देखो यार आपको लास्ट जोन में ना हमेशा कवर के पास ही रहना है, आपको कवर से बाहर नहीं निकलना है। एंड यहाँ पे देखो यार मैं जैसे ही हवेली के पास आता हूँ ना, सबसे पहले मेरे पास लैंडमाइन होती है, तो यहाँ पे मैं इधर एक लैंडमाइन लगा देता हूँ एंड उसके बाद ना मैं दूसरा लैंडमाइन इस साइड लगा देता हूँ। एंड जब मैं लैंडमाइन लगा देता हूँ ना तो यहाँ पे आने के बाद मैं यूज़ करता हूँ यूवी लाइट। एंड फिर मेरे को दो बंदे का लोकेशन पता चल जाता है। एंड फिर मैं जैसे इधर आता हूँ ना, अभी आप देखो यार यहाँ पे एक बंदा सो के कैंप कर रहा है भाई, उसको मैं बहुत ज़्यादा डैमेज देता हूँ लेकिन वो बंदा आगे निकल जाता है। तो फिर मैं उसको मारने के लिए यहाँ पे टायर से जंप करता हूँ। एंड यार अभी आप देखो यार उस बंदे को ना थोड़ा सा भी फर्क नहीं पड़ा है। यहाँ पे देखो यार मैं ऊपर चढ़ के उसको मार के चला जाता हूँ, लेकिन फिर भी वो बंदा वहाँ से ज़रा भी नहीं हिलता है। एंड यहाँ पे देखो यार मैंने काफ़ी इजीली अपना चौथा किल भी कंप्लीट कर लिया है। एंड अभी देखो यार यहाँ पे एक और बंदा बचा हुआ है जिसको मैंने स्कैनर में देखा था, तो यार देखो इसीलिए मैं उसका हवेली में वेट कर रहा हूँ। एंड यहाँ पे देखो यार जब मैं थोड़ा देर वेट करता हूँ ना तो जैसे ही जोन श्रिंक होता है ना वो बंदा इधर से आता है एंड वो मेरे लैंडमाइन पे चढ़ जाता है। तो यहाँ पे जैसे ही लैंडमाइन एक्सप्लोड होता है ना तो मुझे पता चल जाता है कि बंदा आया है। एंड फिर मैं उसे काफ़ी ईजिली धप्पा दे के खत्म कर देता हूँ। अब यार इस बंदे को मैं जैसे ही खत्म करता हूँ ना, इस गेम में बचते हैं मेरे अलावा सिर्फ दो बंदे, यानी कि टोटल तीन बंदे अलाइव हैं। एंड यहाँ पे मेरे पास एक आखिरी यूवी लाइट बचा होता है, तो उसका भी मैं यहाँ पे यूज कर लेता हूँ। एंड इसके बाद ना मेरे को यहाँ पे दोनों बंदे का लोकेशन पता चल जाता है एंड दोनों बंदे यहाँ पे जोन के बाहर होते हैं, तो इसलिए देखो यार मैं यहाँ पे ट्री के पीछे आ जाता हूँ। एंड यार यहाँ पे मैं थोड़ा बहुत एक बंदे को डैमेज देता हूँ लेकिन वो ग्लोआ लगा देता है, फिर मैं वापस ट्री के पीछे आ जाता हूँ। एंड इतने में ही ना एक बंदा खत्म हो जाता है। एंड यार अब बचता है मेरे अलावा सिर्फ एक बंदा। एंड यार वो बंदा देखो यार मेरे को कितना गंदा यहाँ पे डैमेज कर रहा है भाई, मेरा हेल्थ ना पूरा यहाँ पे खत्म होने वाला था। अब यार उस बंदे से बचने के लिए ना मैं यहाँ पे लगातार ग्लोआ लगा लगा के यहाँ पे इनहेलर मार रहा था। एंड अभी देख सकते हैं मेरे पास ना बहुत सारे ग्लोआल होते हैं। एंड यहाँ पे मैं इनहेलर लगा लगा के अपने हेल्थ को कंप्लीट कर देता हूँ। एंड जैसे मेरा हेल्थ कंप्लीट होता है ना मैं यहाँ पे थोड़ा ओपन में आता हूँ। एंड फिर वो बंदा मेरे को मारने के लिए जैसे बाहर निकलता है ना मैं उसे काफ़ी इसलिए अगेन एम पी फोर्टी के साथ खत्म कर देता हूँ। तो यहाँ पर आपने देखा यार मैंने कितना आसानी से इस मैच को बुया किया है सिक्स किल के साथ। एंड अब हम देखते हैं हमारा कितना ज़्यादा प्लस होता है।
तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हो कि मुझे 42 का प्लस मिला है, जो कि काफ़ी सही है यार। अगर आप ऐसे खेलते हो ना तो आप काफ़ी ईजिली सोलो खेलकर भी ग्रैंड मास्टर लगा सकते हो। तो यार आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे एक लाइक जरूर कर देना। एंड अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लेना। एंड आप मुझे इंस्टाग्राम पर जरूर से फॉलो भी कर लेना। एंड तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं एक और वीडियो में।